Hello everyone, this is Deepak and welcome to तुम्हारी शिक्षा। एंड गाइस, आज का जो हमारा लेसन है वो है lesson number ninety, nine zero, okay, of Facebook ads. तो आज के लेसन में हम डिस्कस करने वाले हैं Landing Page Formats के ऊपर, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है and I need your full attention. Okay, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेसन है एंड आज हम कुछ मिस्टेक्स के ऊपर भी डिस्कस कर रहे होंगे। ओके, एंड उस मिस्टेक्स के ऊपर आप फोकस करो एंड वो मिस्टेक्स आपको नहीं करने हैं in case of landing page, right. So अगर मैं यहाँ पे एक एग्जांपल लूँ, यहाँ पे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ ऑफलाइन बिजनेसेस का। फॉर एग्जांपल आप ये मान लो कि एक शॉप है, राइट, एक शॉप है एंड एक शॉप पे आप जाते हो, बट शॉप में बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, राइट। बट शॉप में जब आप जाते हो एंड देखते हो इतने सारे प्रोडक्ट्स, तो आप हो जाते हो कंफ्यूज एंड होता क्या है कि आप फाइनली उस शॉप से चले आते हो। सो ऑफलाइन में ऐसा नहीं होता, यूजर बाउंस नहीं होता, बट ऑनलाइन के केस में अक्सर ऐसा होता है। यूजर क्या होता है, जब भी होता है कंफ्यूज। अगर आप अपने वेबसाइट पे भेज रहे हो यूजर को, आपके वेबसाइट पे बहुत सारे आपके प्रोडक्ट्स पड़े हुए हैं, ठीक है, एंड अगर यूजर को थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हुई, राइट, सो होगा क्या, आपके यूजर हो जाएंगे बाउंस, आपके कस्टमर आपके वेबसाइट पर से चले जाएंगे। ओके, सो हम सबसे पहले समझ लेते हैं Landing Page होता क्या है। अगर आपको याद होगा तो एक लेक्चर मैंने बनाया था landing page versus website. Okay, so उस लेसन को आप देख सकते हो, राइट, एंड उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और भी ज़्यादा क्लैरिटी आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं Landing Page होता क्या है, राइट। सो Landing Page ऐसा पेज होता है, एक स्पेसिफिक पेज होता है जहां पर आप अपने यूजर को भेजते हो या फिर आप अपने कस्टमर को भेजते हो या फिर आप ट्रैफिक भेजते हो, ताकि आपका जो कस्टमर है कोई स्पेसिफिक एक्शन ले जो आप चाहते हो, ठीक है। आपको उन्हें कंफ्यूज नहीं करना, राइट, उन्हें क्लियर बताना है उन्हें क्या करना है एंड then उस पेज के हेल्प से वो एक्शन लेते हैं, राइट। एक्शन मीन्स वो आपका प्रोडक्ट खरीदते हैं। ओके, सो बेसिकली इस काम के लिए आप करते हो यूज Landing Page का, ठीक है। सो Landing Page के मिस्टेक्स के ऊपर अब हम डिस्कस करते हैं एंड ये मिस्टेक्स आपको बिल्कुल भी नहीं करने। ओके, सो अगर मैं मिस्टेक्स की बात करूं तो एक Landing Page मैं यहाँ पे ओपन करता हूं। ओके, सो ये Landing Page बेसिकली है नहीं, मुझे लगता है ये इसमें बहुत सारे नेविगेशंस मेन्यू है, राइट। सो ये है एक वेबसाइट। ओके, सो ऐसा बिल्कुल भी आपको Landing Page के साथ नहीं करने हैं। सी ये किस तरह से पिक्चर आ रहा है आप देख सकते हो, किस तरीके से पिक्चर आ रहा है। एंड ऐसे में होगा क्या, यूजर को कुछ समझ नहीं आएगा एंड यहाँ पे क्या लिखे हुए हैं वो भी क्लियर यहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक है। सो ऐसे में होता क्या है, यूजर होगा कंफ्यूज एंड इसके यूजर हो जाएंगे बाउंस। ओके, सो इस तरह से आपको नहीं करने, ओके, ये मिस्टेक्स आपको नहीं करने, राइट। मेक श्योर कि आप जो भी लिख रहे हो वो क्लियर दिख रहा हो, एकदम सिंप्लिसिटी के साथ वो हो, ठीक है। सो ये मिस्टेक्स आपको नहीं करने। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं एंड देन फाइनली मैं आपको एक फॉर्मेट्स भी प्रोवाइड कर रहा हूंगा एंड उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हो। बट उससे पहले उस फॉर्मेट को मैं एक्सप्लेन भी करूंगा, राइट। अब एक Landing Page यहाँ पे मैं, जो कि बेटर Landing Page है एंड उसका जो एग्जाम्पल है एक बेटर Landing Page का, वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। एंड एक फॉर्मेट भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ओके। एंड आप उस फॉर्मेट का यूज कर सकते हो, सिंपल फॉर्मेट है एंड बहुत ही ज़्यादा Converting Landing Page है। सो उस फॉर्मेट का आप इस्तेमाल कर सकते हो। सो अब आते हैं एक अच्छे Landing Page के ऊपर जिसे हम एनालाइज करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे देखो ये कितना बेटर Landing Page है। सी यहाँ पे वीडियो इन्होंने यूज करा है, then call to action button, right. इन्होंने अपने प्रोडक्ट के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा एलेबोरेट किया है, मिलने क्या वाला है अगर इसमें आप एनरोल करोगे तो, ठीक है। देन अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूं देन सी, और नीचे मैं स्क्रॉल करता हूं, ठीक है। सो नीचे मैंने स्क्रॉल किया एंड यहाँ पे भी call to action button and कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया हुआ है। सो जब मैं आपको फॉर्मेट प्रोवाइड कर रहा हूँ तो वहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूंगा एंड वहाँ से आपको बेटर समझ आ जाएगा, ठीक है। So call to action button, then what exactly do you get in this bundle, इसमें जो लोग भी इनरोल करने वाले उन्हें एग्जैक्टली क्या मिलने वाला है, ठीक है। सो ये सारे के सारे यहाँ पे मिलने वाले हैं ये प्रोडक्ट एंड जिसकी वैल्यू इतनी है, राइट। एंड ये सारी चीज़ें क्लियर यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। सो ये हुए। देन टेस्टिमोनियल्स, सी टेस्टिमोनियल्स ये सारे के सारे हो गए and see testimonials, okay, then bonuses, then और भी टेस्टिमोनियल्स यहाँ पे है, राइट, किन्हें किन्हें ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, राइट। सो ये सारे और भी टेस्टिमोनियल्स है यहाँ पे, ऑलरेडी स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगे हुए हैं टेस्टिमोनियल्स, जिसने भी रिजल्ट प्रोड्यूस करा है इनके थ्रू, उन सारे के सारे जो लोग हैं उनके फीडबैक यहाँ पे, ठीक है। सो ये यहाँ पे दिख रहा है एंड देन अगर मैं इसे ऊपर स्क्रॉल करूं, ओके, देन इनके बारे में अगर बात करूं मैं तो हो सकता है वीडियो में इन्होंने बताया होगा, ठीक है। Landing page पे कुछ ऐसा दिख नहीं रहा। एंड अगर मैं यहाँ पे जाऊँ, इस Landing Page पे जाऊँ, सी वीडियो, देन सी ये जो वर्कशॉप है, यहाँ पे call to action button, right. Then इन्होंने अपने बारे में यहाँ पे बताया हुआ है, सी जो स्टॉक्स, ये सारे के सारे जो प्लेटफॉर्म्स है यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है अपना, ठीक है। एंड देन अगर मैं नीचे से स्क्रॉल करूँ, then see register before this, okay, and then call to action. And यहाँ पे अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूँ, देन टेस्टिमोनियल्स, सी जो भी रिजल्ट प्रोड्यूस कर पा रहे हैं इनके थ्रू, उनके टेस्टिमोनियल्स, उनके feedback, then again call to action, right. Then again जो भी इंफॉर्मेशन है इनके प्रोडक्ट से रिलेटेड उन्होंने डाल रखा है। देन अगेन नीचे अगर मैं स्क्रॉल करूं, again call to action, and then इसके बीच जो भी इंफॉर्मेशन है इनका, जो भी आप लर्न करोगे इसमें, सो वो इन्होंने बता रखा है, ठीक है। Again call to action and then see, and then थोड़ी सी अर्जेंसी क्रिएट करने के लिए इन्होंने टाइमर यहाँ पे लगाया हुआ है, and then again call to action, okay. Then again यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स, ये सारे के सारे, राइट। एंड देन जो भी इनका प्रूफ है, सोशल प्रूफ, ओके, क्यों आपको इनके कोर्स में एनरोल करने चाहिए, ये सारे के सारे इन्होंने आपको आइडिया लग जाएगा, राइट, खुद के बारे में इन्होंने बता रखा है, ओके। सो अगर नीचे मैं स्क्रॉल करूं, देन और भी इंफॉर्मेशन है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, जो भी आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है इस वर्कशॉप से रिलेटेड, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। Again call to action, right. So एक ऐसा Landing Page आप क्रिएट कर सकते हो। अब हम क्या करते हैं, फॉर्मेट के ऊपर डिस्कस करते हैं जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूं, सी, सबसे पहले तो आप करोगे क्या, ये हो गया आपका एक पेज, राइट, जो कलर्ड आ रहा है, राइट। अगर मैं इस पे क्लिक करूं, then pre frame, tell your audience that what is this page for, okay. ये जो पेज है वो किसके लिए है आप ये बता रहे होगे, जो भी आप प्रोडक्ट सेल कर रहे होगे, राइट। जो सपोज करो आप कोर्स सेल कर रहे हो, देन वो कोर्स किसके लिए है, राइट, वो आप बताओगे एक सेंटेंस के अंदर, दो सेंटेंस के अंदर, राइट, एक कॉलम के अंदर, ठीक है। देन अगेन आप हेडलाइन डालोगे, ओके। अगर मैं यहाँ पे आऊं, एंड यहाँ पे मैं सबसे ऊपर चला जाऊँ, देन इनके हेडलाइन को आप देख सकते हो, attract an ocean of organic leads using LinkedIn. Okay, so ये है इनका हेडलाइन। अगेन अगर मैं यहाँ पे आऊँ, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, देन हेडलाइन, देन आप वीडियो यूज कर सकते हो। ओके, इन्होंने भी वीडियो यूज करा है, दोनों Landing Page में आपने देखा वीडियो यूज करा हुआ है एंड उस वीडियो में आप अपने प्रोडक्ट के ऊपर बता रहे होगे एग्जैक्टली आप क्या दे रहे होगे, आप एलेबोरेट कर रहे होगे, ठीक है। आप जो वीडियो यूज कर रहे हो उसे भी आप एक बेटर स्क्रिप्ट लिखो एंड देन वीडियो आप क्रिएट करो। एंड अगर आप वीडियो नहीं बनाना चाहते देन आप एग्जैक्टली क्या दे रहे हो, आपका प्रोडक्ट क्या है, वो उस Landing Page पर लिख सकते हो, राइट। एग्जैक्टली आप दे क्या क्या रहे हो एंड बेनिफिट क्या है आपके प्रोडक्ट का, वो आप लिख सकते हो अगर आप वीडियो नहीं यूज कर रहे तो, ठीक है। या फिर दोनों काम भी आप कर सकते हो, ठीक है। Then again call to action button जिस पे क्लिक करके वो आपके कोर्स में हो सकता है एनरोल या फिर आपके प्रोडक्ट को कर सकता है परचेज, ठीक है। देन आप क्या दे सकते हो, आप दोगे टेस्टिमोनियल्स। ओके, टेस्टिमोनियल आप कहाँ से लाओगे? सो आप बनाओगे Facebook group, Facebook page and then उस पर videos अपलोड करोगे, आप लोगों को वैल्यू दोगे, राइट। एंड ग्रुप बनाओगे, वहाँ पे आप वैल्यू दोगे, वहाँ पे आप कुछ videos अपलोड करोगे, कुछ शेयर करोगे, राइट। देन वहाँ से जो भी फीडबैक आपको मिलेंगे वो सारे के सारे स्क्रीनशॉट्स आपको लगाने एंड जिनको भी आपने हेल्प किए उनके फीडबैक यहाँ पे लेने एंड डालने हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो मिल सके देन वीडियो भी आप डाल सकते हो, ठीक है। सो सारे के सारे टेस्टिमोनियल्स आपको डालने एंड इसमें टाइम लगेगा टेस्टिमोनियल्स लेने में, ओके। सो मेक श्योर कि आप वैल्यू दे रहे हो, आप ये कर रहे हो, ठीक है। देन अगेन हम नेक्स्ट आते हैं, आप अपने बारे में बताओगे आपका सोशल प्रूफ क्या है, okay. Why audience trust you, वो आप पे क्यों भरोसा करे, ठीक है, आपके कोर्स में क्यों एनरोल करे। सो, आप अपने बारे में बताओगे। अगर आपका YouTube चैनल है वहाँ पे आप कुछ शेयर करते हो, वहाँ पे कुछ नॉलेज देते हो, देन वो सारे के सारी चीज़ें आप शेयर करोगे, राइट। देन अगर मैं इस पे आऊँ, इस Landing Page पे, सबसे नीचे मैं जाता हूँ या फिर सबसे ऊपर, ऊपर में अगेन इन्होंने दे रखा है सी एंटरप्रेन्योर याहो, देन जो स्टॉक के ये स्पीकर हैं, ओके। सो यहाँ से एक ट्रस्ट बिल्ड होता है, ठीक है। सबसे नीचे अगर मैं चला आऊँ, ठीक है, देन यहाँ पे भी आप देख सकते हो सी ओके, सो आपको अपने बारे में बताने प्रूफ, राइट। देन नीचे आप क्या दे सकते हो, उससे भी नीचे गारंटी। गारंटी का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि आप जो प्रॉमिस कर रहे हो आप अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड, उसकी गारंटी है या नहीं, राइट। अगर आप कुछ प्रॉमिस कर रहे हो लोगों को कि आप इसमें एनरोल करने के बाद ऐसा कर लोगे तो ऐसा होगा या नहीं, राइट। सो ये गारंटी आप लिख सकते हो, राइट। ये अगेन स्ट्रॉन्ग बनाता है आपके Landing Page को। Okay, then again call to action, जिस पे क्लिक करके वो आपके प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं या फिर आपके कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। ओके, सो अगर आपको इसे डाउनलोड करने हैं देन इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से इसे कर सकते हो डाउनलोड, ठीक है। एंड जब भी आप Landing Page बना रहे हो आप इसे प्रेफर करो, ठीक है, आप इसका यूज करो, इस फॉर्मेट का आप इस्तेमाल करो, ठीक है। सो आप खुद से भी सोच सकते हो, ओके, एक Converting Landing Page के ऊपर आप ट्राई करो, टेस्ट करो एंड देन उसका यूज कर सकते हो, ठीक है। सो आगे का जो हमारा लेसन होगा उसमें हम Landing Page बनाना सीखेंगे यूजिंग वर्डप्रेस, ठीक है। वो सारी चीज़ें यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, कोई टूल का यूज़ मैं नहीं कर रहा, कोई एक्सपेंसिव टूल का, मैं वो सारी चीज़ें बता रहा हूँ जिसके थ्रू आप पूरी तरह से एग्जीक्यूट कर सकते हो अच्छे से एंड रिजल्ट भी प्रोड्यूस कर सकते हो, ठीक है। सो आगे के लेसन में हम यूजिंग वर्डप्रेस Landing Page बनाना सीखेंगे। Okay, so if you like this video then please subscribe the channel, please subscribe the channel guys, and thank you so very much.